सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, बहुत सारे लोगों के सवाल आते हैं मेरे चैनल पे कि मशरूम में Temperature और Humidity जो है उसका जो है माप कैसे किया जाता है और उसके लिए जो मीटर है वो कितने का मिलेगा और कहाँ से मिलेगा। तो उसी की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं देना चाहूँगा आप लोगों को। बहुत ही छोटा वीडियो पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी हो पाए। तो देखिए, इसके लिए आप गूगल पे जाइए, गूगल पे आप जा करके आपको कुछ नहीं लिखना, Temperature एंड Humidity meter लिखिए इसमें, ठीक है। उसके बाद Temperature एंड Humidity meter लिखिए और उसके बाद देखिए यहाँ पे शॉपिंग ऑप्शन है, एक शॉपिंग पे क्लिक कर दीजिए। शॉपिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ price लिख के आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे सबसे ऊपर आप देख पा रहे होंगे लेफ्ट में एच टी सी का है, Thermometer higrometer दोनों एक साथ हैं इसमें। तो जैसे इसमें लिखा हुआ है सत्ताईस दशमलव आठ Temperature है और Humidity सिक्सटी सेवन है, ये दो सौ निन्यानवे रुपये दिखा रहा है। इसी तरह से आप दूसरा देखिए दो सौ उन्नीस रुपये का है जिसमें Temperature Humidity दोनों दिखा रहा है। तीसरा दो सौ पचास का है, दो सौ निन्यानवे का, और ये है दो पाँच सौ निन्यानवे में। तो पाँच सौ निन्यानवे का जो है ये आ, मैं रेंज आपको सजेस्ट करूँगा कि आप हैं तो इसमें दो सौ से लेकर के आपको हज़ार रुपये के रेंज में मिलेंगे, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि पाँच सौ के रेंज में आप जो है साढ़े चार सौ से पाँच सौ छः सौ के रेंज में लीजिए, क्योंकि बहुत सस्ता अगर आप ले लेंगे तो वो टिकता नहीं है ज़्यादा, जल्दी ख़राब हो जाता है। तो चार सौ पाँच सौ के रेंज में अगर आप लेंगे तो वो टिकेगा, टिकाऊ होगा। इसमें एक सेल लगता है, सेल लगा करके आप इसको रख देंगे। जो है जो अगर कोई इलेक्ट्रिक होगा तो आपको इलेक्ट्रिसिटी से चलाना पड़ेगा, वैसे सेल वाला ही लीजिएगा ताकि कभी अगर लाइट कट जाए, जैसे oyester मशरूम है तो ज़रूरी नहीं चौबीस घंटे आप उसमें लाइट दें। तो आप क्या करिए, जिसमें सेल लग के चलता है जो वही लीजिएगा। तो आप क्या करेंगे, उसमें सेल लगा देंगे, जो बैटरी आती छोटी वाली वो लगा करके रख देंगे। जो oyester मशरूम का जो आपका फार्म हाउस है, जो आपने कमरा बना रखा है जहाँ पे आप प्रोडक्शन लेते हैं, उसमें इसको सिंपली ले जाके रख देना है बस। अपने आप पे Temperature और Humidity दोनों बताएगा। अब आपको सपोज 30 डिग्री Temperature चाहिए और Temperature जो है इस समय 27 बता रहा है, ये वाला देखिए जो लेफ्ट में सबसे पहले है सत्ताईस दशमलव आठ डिग्री Temperature बता रहे हैं, और आपको अगर ये 30 करना है तो आप क्या करेंगे, Temperature बढ़ाएंगे वहाँ पे। और अगर ये 27 से 25 करना है तो आप क्या करेंगे, थोड़ा पानी वानी का छिड़काव करेंगे तो ये 27 से कम हो जाएगा। और Humidity जो है Temperature के साथ ही कंट्रोल हो जाता है। अगर आप Temperature कंट्रोल कर रहे हैं तो Humidity लगभग उसके एवरेज में ठीक ठाक आ जाता है, लेकिन अगर Humidity में कोई चेंजेज आ रहे हैं तो आप उसको भी मेंटेन कर सकते हैं। इसकी पूरी जानकारी के लिए Temperature और Humidity कैसे मेंटेन करें, इसके लिए मेरे इंडियन यूट्यूबर अवधेश चैनल पे वीडियो पहले ही बना रखा है, आप जा करके जो है देख सकते हैं। तरीका क्या क्या अपनाया जाता है Temperature Humidity मेंटेन करने के लिए, वो मैं बना चुका हूँ। इसमें सिर्फ आपको ये बताना था कि कितने का आएगा higrometer और Thermometer. तो जॉइंट लीजिएगा, दोनों एक साथ ही आते हैं और बहुत सस्ते आते हैं, दो सौ से लेके पाँच सौ छः सौ के। तो चार सौ से पाँच सौ के रेंज में आप इसको खरीदिए और इसको ख़रीदने के लिए आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो जैसे सपोज मैं इस पर क्लिक करता हूँ, जो जो चार सौ ये उनचास का है, इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ, देखिए आप फ्री अमेजन डॉट इन लिखा हुआ है, यानी अमेजन पे ये मिल जाएगा आपको। और यहाँ देखिए जितने भी खुले खुले हैं, पहला वाला अमेजन पे है, दूसरा है लेबोरेटरी डील पे है, तीसरा अमेजन पे, ये वाला फ्लिपकार्ट पे है, ये भी अमेजन पे, अमेजन, अमेजन, अमेज़ोन, ये स्नैपडील पे है, फिर अमेज़ोन, अमेज़ोन, यानी फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन, स्नैपडील, इन सब पे किसी भी साइट पे आप जा करके जो है Temperature एंड Humidity meter लिखिएगा, वो फाइंड करके आप जो है बैटरी वाला लीजिएगा, जो छोटे सेल लगते हैं ना वो सही पड़ता है, उसको ले करके आप जो है अपने कमरे में यूज़ करिए और उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। Temperature Humidity अपने आप बताएगा, आपको सिर्फ मेंटेन करना है। मेंटेन करने का तरीका जो है वो मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ मेरे चैनल पे, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो में जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ वीडियो के लिंक भी दिए गए हैं, आप जा करके उसे भी देख सकते हैं और कमेंट करके कोई क्वेरी है तो पूछ भी सकते हैं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you so much.